हेलो दोस्तों, physics with Atul Singh channel में आपका स्वागत है। आज हम देखते हैं topic Schrodinger time dependent equation, STDE, उसका शॉर्ट फॉर्म है, ठीक है। अब ये बेसिकली किसके साथ डील करता है? डील्स विथ मैटर वेव और डी ब्रॉगली वेव, दोनों एक ही होता है। डी ब्रॉगली वेव क्या है आपका? Lambda is equals to H upon P, ये आपको पता होगा। अब साई देखते हैं पहले, साई क्या होता है? ये बेसिकली वेव फंक्शन रिप्रेजेंट करता है। ये क्या रिप्रेजेंट करता है? वेव फंक्शन, किसका? मैटर वेव्स का और डी ब्रॉगली वेव्स का, ठीक है। ये वेव फंक्शन है। अब आपको पता होगा कि equation for particle moving freely in positive x direction क्या होता है। वो होता है आपका psi is equals to A into e raise to minus I omega t minus k x, ये आपका इक्वेशन होता है, ठीक है, for particle moving freely in positive x direction. अब यहाँ पे जो ओमेगा है, ओमेगा, ये जो ओमेगा है और ये जो के है, ये क्या होता है वो देखते हैं पहले। ओमेगा आपका क्या होगा? टू पाई इंटू फ्रिक्वेंसी, और फ्रिक्वेंसी क्या होता है? H by E by H, है ना। वो ये आइंस्टाइन के रिलेशन से होता है, E equals to H nu के से आपका रिलेशन से आता है, ठीक है। Nu will be E by H. और जो आपका के है वो क्या होता है? टू पाई बाय लैम्बडा। अब लैम्बडा क्या होता है? बाय डी ब्रोगली का इक्वेशन आपको पता है, एच बाय पी, आप सब्स्टिट्यूट करोगे तो पी बाय एच हो जाएगा। तो ओमेगा और के की वैल्यू आ गई अपने को। अब क्या करना है, इस ओमेगा और के की वैल्यू को इसमें पुट करना है, ठीक है। अब पुट करते हैं तो देखते क्या आता है। Putting the value of omega and k in equation one, ये आपका इक्वेशन वन था। तो अगर आप पुट करते हैं तो देखते हैं क्या आता है। अगर हम पुट करेंगे तो आएगा psi will be A into e raise to minus I, two pi by H बाहर आ जाता है कॉमन लेके, अंदर बचता है आपका E T minus P x. अब देखिए इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, psi is equals to A into e raise to minus I upon h cut, ठीक है। एच कट यहाँ पे क्या है, एच बाय टू पाई है, ये एच बाय टू पाई, ये देखिए टू पाई बाय एच है तो अपॉन में करूंगा तो एच बाय टू पाई हो जाता है, तो उसको हम लोग एच कट लिख देते हैं। और ये आपका as it is E T minus P x, तो ये आपका फंक्शन मिल गया, ठीक है, साई का इक्वेशन, लेट से इक्वेशन टू, ठीक है। नाउ हम लोग इस इस चीज को डिफ्रेंशिएट करेंगे twice with respect to x, ठीक है। अगर आप डिफ्रेंशिएशन आपको आता है तो अगर आप डिफ्रेंशिएशन इसका करते हो पार्शियली और डिफ्रेंशिएशन दोनों एक ही, इसको हम लोग पार्शियली डिफ्रेंशिएशन बोलते हैं, दोनों एक ही होता है। तो अगर आप डिफ्रेंशिएशन इस, इस इक्वेशन का करते हो दो बार, ठीक है, ट्वाइस लिखे हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स से, तो जो आपका इक्वेशन आता है वो आता है A into I P upon h cut the whole square into e raise to minus I by h cut E T minus P x, ये आपका आता है, ठीक है। दो बार आप डिफ्रेंशिएशन इसको आप करके देख सकते हो, यही आपका आएगा, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये आई स्क्वायर है, आई स्क्वायर क्या होता है, माइनस वन होता है, ये हमको पता है आई स्क्वायर माइनस वन, और ये एज इट इज हो गया P square upon h square, है ना, और ये ए को मैंने इधर लिख दिया, ठीक है, ये इसके साथ। अब देखिए ये जो टर्म है आपका, ये जो टर्म, ये टर्म आपका क्या है, ये टर्म है बेसिकली आपका साई, ये देखिए यहाँ पे है ना, ये टर्म आपका साई हो गया, तो ये हो गया आपका ये इक्वेशन आ गया। अब इस इक्वेशन से मैंने क्या किया, पी स्क्वायर जो सा है, पी स्क्वायर साई को मैं क्या, पी स्क्वायर सा है आपका, पी स्क्वायर साई को मैं क्या लिख सकता हूँ, माइनस एच कट का इधर भेज दीजिए आप, minus h cut square partial derivative of psi with respect to x, ठीक है। ये आपका इक्वेशन थ्री आ जाता है। अब आपका जो इक्वेशन सेकंड था ये वाला, ठीक है, इसको हम वापस डिफ्रेंशिएट करेंगे। पहली बार तो हमने एक्स के साथ किया, दूसरी बार हम लोग हम लोग टी के साथ करेंगे, बट इसके इस बार एक ही बार डिफ्रेंशिएट करेंगे, डिफ्रेंशिएशन वंस, ठीक है, एक बार डिफ्रेंशिएट करेंगे विद रिस्पेक्ट टू टी, तो देखते हैं क्या आता है। ये टी के साथ डिफ्रेंशिएट किया तो इस इक्वेशन का अगर आपको मैंने बताया डिफ्रेंशिएशन अगर आता है तो इस इक्वेशन को विद रिस्पेक्ट टू टी के साथ अगर आप डिफ्रेंशिएशन डिफ्रेंशिएशन करते हैं सिर्फ एक बार, तो जो इक्वेशन आता है वो आपका आता है ये, ये वाला इक्वेशन आता है, ठीक है। ये आप डिफ्रेंशिएशन करिए आपका आ जाएगा, ठीक है। अब ये टर्म देखिए, ये टर्म आपका अगेन, ये वाला टर्म, ये वाला टर्म अगेन आपका साई हो जाता है, है ना। साई आप देखिए क्या था, साई आपका ये वाला टर्म साई हो जाता है, ठीक है। तो आगे देखते हैं, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ फिर, ई साई, है ना। अब ये आपका इक्वेशन हो गया, तो ई साई मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको आप उधर भेज दीजिए, तो minus h cut upon I, फिर ये हो जाएगा आपका, ठीक है, partial derivative of psi with respect to t, ठीक है। अब ये ई साई को मैं क्या लिखा मैंने, हाँ ये लिख दिया। अब देखिए ये जो होता है one minus one upon I को मैं आई लिखता हूँ, मतलब यहाँ पे ये जो आई है वो माइनस वन अपॉन आई के टर्म में है, उसको मैंने आई लिख दिया, ठीक है। ये आपका कॉम्प्लेक्स नंबर का प्रॉपर्टी है एच कट, ये आपका इक्वेशन हो गया फोर, ठीक है। इक्वेशन थ्री क्या आया आपका, ये आया। इक्वेशन फोर क्या आया आपका, ये। ये आपको फिलहाल आप लिख लीजिए कहीं पे, याद रख लीजिए। फिर आगे देखते हैं हम लोग, अब हम आगे देखते हैं। नाउ टोटल एनर्जी आपका क्या होता है, kinetic energy plus potential energy, ठीक है। टोटल एनर्जी को मैं ई लेता हूँ, काइनेटिक एनर्जी आपका आता है P square by two M, ठीक है। काइनेटिक एनर्जी आपका क्या होता है, हाफ एम वी स्क्वायर, उसमें आप मोमेंटम को आ, मतलब आ, जो मोमेंटम होता है मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका ये आता है P square by two M. और पोटेंशियल एनर्जी को क्या लेते हैं, वी लेते हैं as a function of space and time. क्यों? क्योंकि आपका पोटेंशियल एनर्जी हमेशा स्पेस और टाइम पे डिपेंड रहता है, ठीक है। तो पोटेंशियल एनर्जी को हमने के लिया V as a x, V x t, ठीक है। अब देखिए ये जो इक्वेशन है, इस इक्वेशन को हम लोग अगर साई के साथ मल्टीप्लाई करते हैं तो ये आता है E psi is equal to P square by two M into psi, ठीक है। सिर्फ साई के साथ मैंने मल्टीप्लाई किया और कुछ नहीं किया, साई के साथ मैंने इस इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दिया तो हर जगह साई आ जाएगा, ठीक है। और फ्रॉम इक्वेशन थ्री एंड फोर, मैंने जो बोला था पहले का, जो इक्वेशन थ्री और फोर था वो देखिए थ्री और फोर क्या था, आप देख लीजिए एक बार बैक जाके, ठीक है। तो जो इक्वेशन थ्री और फोर, इक्वेशन तो ये देखिए ये आपका इक्वेशन थ्री है और ये वाला इक्वेशन आपका फोर है, मैंने बताया था। तो इस इक्वेशन थ्री में देखिए पी स्क्वायर साई की वैल्यू है और इक्वेशन फोर में ई साई की वैल्यू है, तो बस इसकी वैल्यू हम लोग पुट करेंगे वहां पे, ठीक है। तो जब इसकी वैल्यू आप पुट करते हो तो ये आता है ई साई के बाद, और पी स्क्वायर साई के बदले आप ये पुट करते हो, है ना, माइनस एच कट स्क्वायर और ये पार्शियल डेरिवेटिव ऑफ साई का स्क्वायर, ठीक है, psi with respect to x, और ये तो एज इट इज होता है। तो ये जो पूरा इक्वेशन मिलता है ये आपका वन डायमेंशन का, वन डायमेंशन का Schrodinger time dependent equation है, ठीक है। यहाँ, यहाँ तक, यहाँ पे आपका इक्वेशन आ जाता है। तो ऐसे ही वीडियोस देखने के लिए, लिए आप सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को। Thanks for watching.